हेलो दोस्तों मैं हूं अमित्व फोन राखिंग ने वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों यह है टेक्नो का लेटेस्ट फ्लैक्शिप स्मार्टफोन जो है फैंटम 9 और इस वीडियो के इंदर मैं करने वाल हम इसकी अन्बोक्सिंग और आपको दिखाऊंगा इस फोन के सबसे इंपोर्टेंट फीचर्स तो लेट्स के शार्टर विधी अन्बोक्सिंग करने से पहले मैं आपको बता दों की फैंटम 9 आता है कुछ इंडुस्ट्री फिर्स्ट फीचर्स के साथ हां दोस्तों यहां पर मैं पात कर रहा हूं इंडिस्प्ले फिंगर्रिंट स्कैनर 15,000 से नीचे के प्राइस पॉइंट में और उसी के साथ साथ सबसे पहली बार आपको एक स्मार्टफोन के अंदर मिलेगा ड्यूएल फ्रेंट फ्लैश लाइट जो नॉमली किसी और स्मार्टफोन में आपको नहीं मिलता है मतलब अगर आप अंधेरे में भी फोटो घीचन सकते हो और यहां पर आपको मिलता है डॉट नॉच जिसके अंदर आपको मिलेगा 32 मेगापिक्सल का AI कैमरा अगर बात करते है इस फोन की तो यह फोन लॉंच हो रहा है 15,000 के प्राइस पॉइंट के ओपर और मुझे यहां पर एक इंटरेसिंग चीज जो लगी वह है इनका 1111 promise मतलब आपको मिलेगा 100 days का replacement जिसके साथ साथ आपको मिलता है 12 plus 1 month का warranty तेकनिकली यहां पर आपको 100 days replacement मिलता है 12 plus 1 month का warranty मिलता है और 1 time screen replacement वाला आपको service का कोई टेंशन लेने का जरूरत ही नहीं है अब चलिए हम करते हैं इस phone की unboxing में आपको दिखाता हूं इस phone के सारे features अगर हम बात करते हैं दोस्तों यहां पर box contents की तो यहां पर आप देख सकते हो कि box के उपर लिखा है techno phantom 9 और पीछी की तरफ आपको additional specs और information मोजूद है जैसे की AI triple camera, in display fingerprint scanner और कुछ interesting specifications जैसे box को खोलते हो इसके अंदर आपको मिल जागा एक छोटा सा box जिसके अंदर आपको SIM ejector pen, जिसके साथ साथ आपको मिल जाएगा information, इनके 12 plus 1 month की warranty booklet के बारे में, plus एक reading manual जिसके साथ साथ आपको एक interesting case मिल जाता है जिसके ऊपर vertical branding भी है, normal क्योंकि cases के ऊपर कभी मैं हमने branding नहीं देखिये, तो यह काफी interesting concept है, इसके आगे बढ़ते हैं यहां पर हमें यह phone मिल जाता है जो wrapped एक plush cover के अंदर और इसके बाद में देखेंगे, जिसके बाद यहां पर आपके सामने है यह travel adapter, हलांकि यहां पर clear mention है made in India का, और यह है BIS certified adapter, जिसके अंदर आपको मिल जाता है 10 watt का power output, इसके बाद आपको मिल जाता है micro USB cable, और एक अच्री बात यह है कि आपक करते हैं इस smartphone की, तो अगर हम बात करते है physical overview की तो यहां पर आपको पीछे की तरफ मिल जाता है, techno और phantom का branding vertical format में, जिसके साथ साथ आपको मिलता है triple rear camera और quad LED flash light, अगर हम बात करते हैं front की, तो यहां पर आपको clean design मिल जाती, एक छोटा सा ओपर dot notch है, जिसके अंदर आपको मिल जाएगा इनका front camera और उसी के साथ साथ अगर आप देखोगे right side में तो आपको मिल जाएगे on off switch और volume rocker, lift के side में आपको मिल जाते है triple slots, मतलब आप दो sim cards और HD card एक साथ insert कर सकते है, ऊपर की तरफ आपको मिल जाता है microphone और नीचे की तरफ आपको मिल जाता है speaker grill, USB port, microphone और 3.5 mm headset jack, तो यह है इस phone का physical overview, और overall काफी interesting design आपको पीछे की तरफ मिल जाती है, अगर हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर हम बात करते हैं इस phone के hardware की, तो यहाँ पर इस phone के अंदर आपको मिलता है MediaTek का Helio P35 processor, 32 megapixel का selfie camera, एक triple rear camera setup पीछे की तरफ और 6.4 inches का 19.5 x 9 HD Plus AMOLED dot notch display मतलब काफी interesting vibrant display आपको मिल जाता है, और अगर हम बात करते हैं battery की, तो इस phone के अंदर आपको मिलती है 3500 mAh की battery और 6 GB RAM और 128 GB का storage, मतलब आपको storage और RAM का तो कोई tension ने का जरुरत ही नहीं है, और इसे साथ-साथ मैने आपको पहले ही बता जाते है, इस phone के अंदर आपको मिलता camera, जिसमें आपको मिलता है bokeh mode, AI camera mode, portrait mode, air shot और wide selfie, air shot में काफी interesting effects आपको मिल जाते हैं जो आप यहां पर demo में देख रहे हो, और इसे के साथ-साथ आपको मिलता है dual front flashlight, and trust me guys, यह सिर्फ एक show off नहीं है, in reality, AI selfie और यहां पर dual front flashlight setup, अब चलिए हम बात करते है, rare camera की, दोस्तों यहां पर आपको मिलता है section megapixel का primary camera, जिसके साथ आपको मिलता है 8 megapixel का wide angle setup, जो काफी interesting है, plus 2 megapixel का depth sensor, जिससे आपको काफी अच्छे bokeh shots मिल जाते हैं, again यहां पर इस phone के अदर आपको मिलता है night algorithm 2.0, और इस phone का aperture, मतलब इस camera का aperture है f1.85, प्लेस उसके साथ-साथ आपको मिल LED flash, मतलब इस ही के अंदर आपको काफी interesting LED photos से photos भी ले सकते हैं low light में, अगर बात करते हैं इस camera के options की, तो यहां पर आपको same options मिल जाते हैं, जो आपको front में मिले थे, जो है video, AI cam, beauty, bokeh, air shot और panorama, अगर बात करते हैं, यहां पर video की तो दोस्तों, यहां पर आपको option मिलता है Full HD तक का video recording करने का, अब अगेन यहरे कुछ camera sample जिसे आपको idea मिल जागे कि smartphone का camera कैसा है Again, यहां पर अगर आप देखोगे, तो clearly आपको selfie के अंदर भी बहुत अच्छे details मिल जाते हैं, तो अगर आप एक selfie smartphone की तरफ देख रहे हो, अगर आप चाहते हो कि काफी आप wide-angle photo कीचो, then this camera looks very impressive अब चलिए दोस्तों हम बात करते हैं, इस phone के software की, well यहां पर आपको मिलता है HiOS 5.0, जो रन कर रहा है Android 9.0 के ऊपर और यहां पर इस phone के अंदर 128GB में से, 116GB आपको मिल जाते है out of the box, मतलब जो HD card का option है, आपको use करने के जरूत ही नहीं पड़ेगे, क्योंकि काफी space आपको मिल जाते है out of the box, लेकिन अब मैं आपको इस phone के complete wrap-up करता हूँ, main important features की, इस phone के अंदर आपको मिलता है in-display fingerprint unlocking का feature और AI face unlock का feature, यह उनलों के लिए जिसको चाहिए ज्यादा security, pin lock के comparison में, well this is काफी interesting, यहां पर काफी अच्छी तरह से, यहां पर face unlocking को fingerprint setup भी काम करता है, तो दोस्तो यह था एक complete overview और सारे features का overview इस नए Tecno Phantom 9 smartphone का, again 15,000 के प्राइस के उपर यह smartphone को launch किया है, जिसमें काफी interesting, I would say मेरा personal feedback तो यह है कि camera काफी interesting लगा मुझे, again overall दिखने भी काफी interesting phone है, काफी slim है, form factor और यहां पर 3500 mAh की battery आपको मिल जाती है, अब चले हम बात करते एक छोटे से surprise की, दोस्तो आप ऐसे कोई एक जीत सकता है, यह smartphone और giveaway का contest बहुत ही simple है, step 1 यह है कि आपको इस वीडियो को like करना, इस चैनल को subscribe करना है, second step यह है कि आपको नीचे comment करके मुझे दो अच्छे features बताने है, आपको कौन से भी कोई भी features, मैंने इस वीडियो के उन को मैं दे दूंगा मेरा यह review unit, I think again काफी साहिम के बाद मेरे पास Techno का smartphone आया review करने के लिए, and I would say I'm pretty much impressed, so यह है latest Techno का Phantom 9 smartphone, अगर आप कोई वीडियो पसंद दा तो इस वीडियो को like कीज़ों और subscribe रहे हमारे चैनल को, कुछ ऐसे interesting videos के लिए, मैं हूँ Amitab, मैं आपको मिलत